नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका VRH FACTS में। दोस्तों, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना ताकि आपको वीडियो की नोटिफिकेशन मिल जाए। चलिए चलते हैं हम आज की अपनी खबर पर जो DRDO की तरफ से आ रही है। दोस्तों, DRDO के अनुसार Kaveri Engine Project के लर्निंग कर्व ने एक दिशा प्रदान की है और इस इंजन में स्वदेशी सामग्री 80% तक बढ़ाने में मदद की है। Kaveri Derivative Engine एक DRDO का प्रोजेक्ट है जो स्वदेशी रूप से निर्मित UAV को शक्ति प्रदान करेगा और अगले दो वर्षों में ये पूरा होने की उम्मीद है। DRDO की एक लेबोरेटरी GTRE यानी कि गैस टरबाइन रिसर्च एस्टेब्लिशमेंट द्वारा बताया जा रहा है कि Kaveri engine derivative medium altitude long endurance वाले UAV को शक्ति प्रदान करेंगे, जिसे भारत के प्रमुख रिसर्च एंड डेवलप ऑर्गेनाइजेशन द्वारा बनाया जा रहा है। दोस्तों, DRDO ने बताया है कि 46 के एन के थ्रस्ट और 180 किलोग्राम के अधिकतम वजन के साथ एक non after burning turbofan engine है। इससे पहले DRDO ने एक छोटा टर्बोफैन इंजन डिजाइन और विकसित किया था, जिसके डेरिवेटिव्स विभिन्न प्रकार के UAV के लिए मैन्युफैक्चर किया जाएंगे, जिसमें भारत को इस महत्वपूर्ण तकनीक में आत्मनिर्भरता हासिल करने में मदद मिलेगी। दोस्तों, GTRE जो DRDO की एक लैब है, इसको इंजन बनाने की जिम्मेदारी दी गई थी, जिसे हम Kaveri engine डेवलपमेंट प्रोजेक्ट के नाम से जानते हैं। GTRE 1982 से ही GTX 37 नाम का एक एरो इंजन प्रोजेक्ट पर काम कर रही थी। इस प्रोजेक्ट को 382 करोड़ रुपए के फंड के साथ दिसंबर 1996 तक पूरा करने का लक्ष्य रखा गया था। अपने निर्धारित समय में ये प्रोजेक्ट पूरा ना होने के कारण कई बार इसकी समय सीमा को भी बढ़ाया गया। पहले मार्च 2000 तक, फिर दिसंबर 2004 तक, अंत में मार्च 2009 तक किया गया और इसी दौरान इसका बजट भी 5 बार संशोधित हुआ और 642% बढ़कर अट्ठाईस सौ उनतालीस करोड़ रुपए हो गया। दोस्तों, आपको बता दें कि दो दशक का समय और लगभग 2000 करोड़ रुपए खर्च करने के बावजूद भी Kaveri इंजन LCA की जरूरतों को पूरा करने लायक नहीं बन पाया। दोस्तों, तेजस MK1 को बाद में अमेरिका का JEF 404 engine द्वारा संचालित किया गया। अब बताया जा रहा है कि F414 JE engine Tejas MK2 को शक्ति प्रदान करेगा। दोस्तों, और सबसे बड़ी बात यह है कि इस इंजन की मैन्युफैक्चरिंग भारत में ही होगी और इसके साथ ही टेक्नोलॉजी भी ट्रांसफर की जाएगी। और आपको पता ही होगा कि सबसे ज़्यादा कोई चीज़ अगर मुश्किल होती है तो वह इंजन ही होता है, चाहे वह गाड़ी का हो चाहे वो फाइटर जेट का हो। हम ये नहीं कहते कि बाकी चीज़ें ज़रूरी नहीं होती, पर इंजन का काम 50% का होता है, चाहे वह गाड़ी हो चाहे वह फाइटर जेट हो। दोस्तों, आपका क्या कहना है पूरी खबर पर, प्लीज़ कमेंट करना और मेरे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। जय हिंद।